नमस्कार, आप देख रहे हैं DNP India और मैं हूं आपके साथ सुनीता। तो विराट कोहली की अगुवाई में इस बार आरसीबी ने आईपीएल 2021 में जबरदस्त शुरुआत की है। टीम ने अब तक हुए अपने तीनों ही मुकाबलों में जीत हासिल की है और टीम टूर्नामेंट की एकमात्र ऐसी टीम बन गई है जिसे अब तक हार का सामना नहीं करना पड़ा है। तो रविवार को चेन्नई में खेले गए बेहद ही रोमांचक मुकाबले में आरसीबी ने केकेआर को 38 रनों से हरा दिया है और इसके साथ ही उसने टूर्नामेंट में अपनी लगातार तीसरी जीत दर्ज की है। टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने उतरी आरसीबी की टीम की शुरुआत तो बेहद खराब रही और उसने अपने 2 विकेट मात्र 9 रन पर ही गंवा दिए, लेकिन इसके बाद आरसीबी के इनफॉर्म बैट्समैन ग्लेन मैक्सवेल और एबी डिविलियर्स ने शानदार बल्लेबाजी का प्रदर्शन किया और टीम के स्कोर को 200 के पार पहुंचाया। ग्लेन मैक्सवेल ने 49 गेंदों में 78 रनों की जबरदस्त पारी खेली, वहीं एबी डिविलियर्स ने मात्र 36 गेंदों में 76 रनों की धुएंधार पारी खेली। इस तरह से टीम ने निर्धारित 20 ओवर में 4 विकेट के नुकसान पर 204 रन बनाए। 205 रनों के लक्ष्य का पीछा करते हुए हालांकि केकेआर की शुरुआत ठीक ही रही, लेकिन उसके बल्लेबाज नियमित अंतराल पर आउट होते रहे और कोई भी बल्लेबाज बड़ी पारी खेलने में कामयाब नहीं रहा। इस तरह से टीम निर्धारित 20 ओवर में 166 रन ही बना पाई। इस तरह से ये मुकाबला आरसीबी ने 38 रनों से अपने नाम कर लिया। टीम की तरफ से हर्षल पटेल और युजवेंद्र चहल को 2-2 विकेट मिले, वहीं काइले जैमिनसन ने 3 विकेट अपने नाम किए। इसके अलावा अगर हम दिन के दूसरे मुकाबले की बात करें तो दूसरे मुकाबले में दिल्ली कैपिटल्स ने पंजाब किंग्स को 6 विकेट से करारी शिकस्त दी है और इस हार के बाद पंजाब के कप्तान kl राहुल पर लगातार सवाल उठ रहे हैं। क्रिकेट विशेषज्ञों का कहना है कि हालांकि राहुल ने 51 गेंदों में 61 रनों की पारी खेली, परंतु उनकी ये पारी काफी धीमी थी। जिस तरह के kl राहुल बल्लेबाज हैं, उन्हें अपनी पारी में 10 से 15 रनों का इजाफा और करना चाहिए था। टॉस हारकर पहले बल्लेबाजी करने उतरी पंजाब की टीम ने हालांकि 20 ओवर में 195 रनों का सम्मानजनक टोटल दिल्ली कैपिटल्स के सामने रखा। हालांकि दिल्ली कैपिटल्स ने शानदार बल्लेबाजी का प्रदर्शन करते हुए इस लक्ष्य को 10 गेंद शेष रहते ही हासिल कर लिया। दिल्ली की तरफ से शिखर धवन ने शानदार बल्लेबाजी करते हुए 92 रनों की पारी खेली, वहीं पृथ्वी शॉ ने 32 रनों का योगदान दिया। साथ ही साथ मार्क स्टोइनिस ने भी 27 रनों की शानदार पारी खेली। इस तरह से दिल्ली कैपिटल्स ने 6 विकेट से ये मुकाबला अपने नाम किया। हालांकि पंजाब की तरफ से मयंक अग्रवाल ने भी 69 रनों की शानदार पारी खेली। दीपक हुड्डा ने भी 22 रनों का योगदान दिया, परंतु इनकी ये पारियां टीम को जीत दिलाने में असफल रही। इस तरह से ये मुकाबला दिल्ली ने अपने नाम कर लिया। तो आईपीएल से जुड़ी तमाम अपडेट्स के लिए बने रहिए DNP India के साथ। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक, शेयर और कमेंट करना न भूलिएगा।